हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Pharmacy India Live पर। आज के इस सेशन में हम बात करने वाले हैं D Pharma 1st year में हमारा एक सब्जेक्ट है Social Pharmacy. वहां से एक ऐसा टॉपिक है जहां से हर साल और हर बोर्ड्स में एग्जाम में पूछा जाता है। अब चाहे वो सवाल हमारा शॉर्ट क्वेश्चंस में आए यानी कि 3 नंबर में, या वो हमारा 5 से 10 नंबर में यानी कि लॉन्ग क्वेश्चंस में आए। तो वो कौन सा टॉपिक है? वो है हमारा कि एक रोल क्या होता है Pharmacist का नेशनल हेल्थ प्रोग्राम में, यानी कि role of a pharmacist in the national health programme. यहां पर एक Pharmacist का क्या रोल है, उसकी क्या जिम्मेदारी है, उससे हर साल लगातार क्वेश्चंस आते हैं। आज के इस सेशन की PDF भी आपको मिल जाएगी, उसके लिए आपको Telegram चैनल और WhatsApp Channel पर फॉलो करना होगा। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसके माध्यम से फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपना आज का सेशन। बेसिकली जो हम अगर बात करें कि एक Pharmacist का रोल क्या होता है नेशनल हेल्थ प्रोग्राम में, तो सबसे पहला पॉइंट कहता है रिव्यू प्रिस्क्रिप्शंस। अब जो भी पेशेंट्स होते हैं, यानी कि जो भी मरीज होते हैं, डॉक्टर के पास जाते हैं, डॉक्टर उनका मेडिकल चेकअप करता है, डायग्नोस करता है, उसके बाद वो क्या करता है, वो प्रिस्क्रिप्शन लिखता है, जिसको आप सरल भाषा में क्या कहते हैं, दवाइयों का पर्चा या डॉक्टर ने जो पर्चा लिखा है। अब वहां पर जो भी मेडिकेशंस लिखी गई है, तो Pharmacist की ये जिम्मेदारी बनती है कि जो भी कंडीशन उस पेशेंट को है उसके अनुसार जो ड्रग्स लिखे गए हैं, जो मेडिसिन्स लिखी हैं डॉक्टर ने, जो प्रिस्क्राइब की हैं, वो ठीक है या नहीं है, उनका रिव्यू करना, डोज अप्रोप्रिएट है कि नहीं है, एटसेट्रा, इन सब चीजों पर ध्यान देना। नेक्स्ट पॉइंट कहता है डिस्पेंस प्रिस्क्रिप्शन और नॉन प्रिस्क्रिप्शन मेडिसिन्स। मतलब कि Pharmacist की फिर ये जिम्मेदारी बनती है कि जो एक मरीज यानी कि पेशेंट उसके पास आया है, प्रिस्क्रिप्शन लेकर के आया है या बिना प्रिस्क्रिप्शन के आया है। अब यहां पर समझिएगा, जो नॉन प्रिस्क्रिप्शन है that means कि OTC drugs, over the counter drugs जिनको कहा जाता है, वो हमारी नॉन प्रिस्क्रिप्टिव मेडिसिन या नॉन प्रिस्क्रिप्टिव ड्रग्स मानी जाती हैं। और प्रिस्क्रिप्टिव ड्रग्स की बात करें तो वो जो डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब की है, अपने पर्चे पर लिखी है, उनको हम जो है प्रिस्क्रिप्टिव ड्रग्स कहते हैं। तो Pharmacist की ये जिम्मेदारी बनती है कि वो उन दवाइयों का, चाहे ओवर द काउंटर ड्रग्स हैं या प्रिस्क्रिप्टिव ड्रग्स हैं, उनको डिस्पेंस करे, यानी कि उनका वितरण अच्छे से करे। नेक्स्ट पॉइंट कहता है प्रोवाइड पेशेंट काउंसलिंग और एजुकेशन। अब मरीज जब भी अपने डॉक्टर के पास से आता है, डॉक्टर के पास चेकअप करा के आता है, उसके मन में काफी सवाल चल रहे होते हैं। चाहे वो उसे अपनी जो भी उसकी एक अवस्था है, यानी कि जो भी उसकी एक सिचुएशन है, डिजीज की जो कंडीशन है उसके रिगार्ड में हो, या जो दवाइयां लिखी गई हैं, जो डॉक्टर ने दवाइयां उसको प्रिस्क्राइब की हैं उनके रिगार्ड में भी हो सकते हैं। तो Pharmacist की ये जिम्मेदारी बनती है कि वो मरीजों की काउंसलिंग करे, उनसे सारे सवाल पूछे और अपने जो सजेशंस हैं वो उनको बताए। जो वो सवाल पूछ रहे हैं एक Pharmacist से, पेशेंट्स जो पूछना चाहते हैं उनके लिए भी Pharmacist आंसरेबल रहे और उनको एजुकेट करे। कैसे कि भाई जो भी उनकी अवस्था है, जो भी मेडिकल कंडीशन उनकी चल रही है, उसके अनुसार प्रिकॉशंस क्या-क्या लेने हैं, यानी कि जिनको हम कह देते हैं कि सावधानी क्या-क्या बरतनी है, उनके बारे में उनको बताएं। ये दवाइयां क्यों लिखी गई उसके बारे में बताएं, कब कब कैसे कैसे लेनी है, रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन हुआ या एटसेट्रा, उन सब के बारे में अच्छे से बताएं। तो ये भी जिम्मेदारी बनती है एक Pharmacist की। नेक्स्ट पॉइंट कहता है hospital and community pharmacy management, मतलब बेसिकली Pharmacist को हॉस्पिटल फार्मेसी मैनेजमेंट आना चाहिए, साथ ही साथ कम्युनिटी फार्मेसी मैनेजमेंट। अब हॉस्पिटल फार्मेसी मींस जो हमारी हॉस्पिटल्स के अंदर फार्मेसी होती है, चाहे वो आउट पेशेंट डिपार्टमेंट की हो या इन पेशेंट डिपार्टमेंट के लिए हो। कम्युनिटी Pharmacist बेसिकली जो कम्युनिटी फार्मेसी है वो जो आपके आस पड़ोस में होती हैं, सोसाइटीज में होती हैं, रोड्स पे होती हैं, ये होती हैं, तो इनको अच्छे से डील करना आना चाहिए उस पर्टिकुलर एक Pharmacist को, चाहे हॉस्पिटल फार्मेसी हो या आपकी कम्युनिटी फार्मेसी हो। नेक्स्ट पॉइंट कहता है एक्सपर्टीज इन मेडिकेशंस, मतलब कि उसको दवाइयों के बारे में अप्रोप्रिएट नॉलेज होनी चाहिए, किसके साइड इफेक्ट्स क्या होंगे, उसका यूज क्या है, डोज अप्रोप्रिएट कौन सी रहेगी, ठीक है, एटसेट्रा। दवाइयों के बारे में A to Z complete knowledge उस Pharmacist को होनी चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट कहता है प्रोफिशिएंसी ऑन ड्रग्स और फार्मास्यूटिकल्स। अब प्रोफिशिएंसी का मतलब आता है कि बेसिकली प्रवीणता। प्रवीणता का मतलब कि एक जब भी आपकी कोई प्रैक्टिस चल रही होती है उसमें अच्छे से कार्य करना आता हो, ठीक है, वो अच्छे से ड्रग्स या फार्मास्यूटिकल्स के साथ डील कर सके, तभी एक अच्छे से कार्य चल पाएगा। नेक्स्ट पॉइंट कहता है एंटरप्रेन्योरशिप एंड लीडरशिप। अब बिजनेस को कैसे चलाना है वो उसको आना चाहिए। अब उसके अंडर जो भी कलीग्स होंगे उसके, ठीक है, जो भी एम्प्लॉयज होंगे उनके साथ कैसे डील करना है, कैसे एक लीडर बन के चलना है, वो लीडरशिप क्वालिटी भी उस Pharmacist में होनी चाहिए, तभी एक अच्छे से फार्मेसी चल पाएगी जब उसके अंदर ये क्वालिटीज होंगी। नेक्स्ट पॉइंट कहता है deliver primary and preventive health care professionals ethical and legal practices, मतलब जो भी प्राथमिकता है, ठीक है, मतलब कि हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स के तौर पे एक स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए जो भी प्राथमिकताएं बनती हैं वो सबसे पहले उसको देनी है, और साथ ही साथ प्रिवेंटिव मेजर्स क्या-क्या हो सकते हैं, प्रिकॉशंस क्या-क्या ले सकते हैं, जो भी एक हमारी हेल्थ कंडीशन होती है उन सब के बारे में उसे अच्छे से पता होना चाहिए। अपने जो भी उसके एथिक्स हैं उनको फॉलो करे और एक लीगल प्रैक्टिस सही मायने में अच्छे से प्रैक्टिस करे, कोई भी इलीगल कार्य नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट पॉइंट कहता है कंटिन्यूइंग प्रोफेशनल डेवलपमेंट। अब लगातार जो भी चेंजेस होते रहते हैं, जो भी अपडेट्स होते हैं ड्रग्स को लेकर के, मेडिसिन को लेकर के, उन सब के बारे में उसे अपडेट रहना चाहिए और अपनी एक प्रोफेशनल स्किल्स को भी लगातार डेवलप करे, तभी एक अच्छा और आप कह सकते हैं कि अच्छे से आगे जाकर के वो डील कर पाएगा पेशेंट्स के साथ। कम्युनिकेशन भी तभी सुधरेगा जब उसके स्किल्स भी लगातार डेवलप होती रहेंगी। ठीक है, अब मैं आपको बताता हूं कि इसके रिगार्ड में हमारे डिफरेंट बोर्ड्स में किस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए हैं। bteup में पूछा गया discuss the role of pharmacist in the national health programme, और ये पिछले साल ही 2023 में सवाल पूछा गया था कि Pharmacist का रोल बताइएगा नेशनल हेल्थ प्रोग्राम में क्या होता है। साथ ही साथ जीटीयू गुजरात टेक्निकल यूनिवर्सिटी में पूछा गया describe the role of pharmacist in national health programme. ठीक है, देखो सवाल अनेक हो सकते हैं, जवाब सबका एक ही है जो मैंने आपको बताया है। ठीक है, साथ ही साथ आरयूएचएस की बात करें तो वहां पर आया what are the roles of pharmacist in national health programme. एक नेशनल हेल्थ प्रोग्राम में Pharmacist की क्या जिम्मेदारी है, क्या काम होता है, वो बताना है। फिर UBT Uttarakhand board of technical education की बात करें, वहां पूछा गया explain roles of pharmacist in national health. ठीक है, Pharmacist का नेशनल हेल्थ में क्या रोल है, क्या योगदान है, वो आपको बताना है। साथ ही साथ अगर हम बात करें Haryana state board of technical education HSBT की, वहां पर आया था discuss the role of pharmacist in public health. ठीक है, पब्लिक हेल्थ के रिगार्ड में Pharmacist का क्या रोल होता है, उसकी क्या जिम्मेदारी होती है, वो आपको बताना है। तो इस तरीके से इस पर्टिकुलर टॉपिक से जो कि था role of a pharmacist in national health programme की इसमें एक Pharmacist की क्या जिम्मेदारी होती है, कैसे वो एक हमारा नेशनल हेल्थ प्रोग्राम में अपना योगदान दे सकता है, क्या जिम्मेदारियां होती हैं, उससे संबंधित जितने भी क्वेश्चंस हैं वो मैंने आपको बताए जो मैक्सिमम आपसे बोर्ड्स में पूछे जाते हैं। ठीक है बच्चा लोग, I hope आपको ये सेशन अच्छा लगा होगा, सारी चीजें समझ आई होंगी, सब कुछ क्लियर हुआ होगा। आज के सेशन की PDF आपको मिल जाएगी, उसके लिए आप Telegram चैनल या WhatsApp Channel को फॉलो कर लीजिएगा, लिंक्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। साथ ही साथ आप अपनी तैयारी और अच्छे से कर सकते हैं। D Pharm final exams के लिए आप मास्टर नोट्स और मॉडल पेपर्स ऑर्डर कर सकते हैं। उसके लिए डाउनलोड कीजिए Pharmacy India mobile app from the Google Play Store, और लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, उसके माध्यम से भी कर सकते हैं। तो इसी तरीके से बने रहें Pharmacy India Live के साथ। D Pharma में पढ़ना हुआ और भी आसान, क्योंकि Pharmacy India Live है आपके साथ।